ये चिंता जबख है कि मम्ता बहनर जी जो की बात करती हैं मा, माटी, मानुश और उसी प्रदेश से आज मदर ओफ ओल्स कैम्स सबसे बड़ा भ्रष्टा चार सामने आ रहा है आप सोचिए, CAG रिपोर्ट में जो तथे सामने आए हैं, जब एक नोशनल वाल्यू तूजी घोटाले को दी गई थी तो वो भी एक लाग शेप्तर अजार करोर के आसपास था तब कॉंग्रिस की भ्रष्टाचारी सरकार केंदर में थी और पश्चिप मंगाल एक प्रदेश से दो लाग करोर रुपए से ज़्यादा का घोटाला हो जाता है why shouldn't we call it the mother of all scams from a corrupt leader like Mamata Banerji who has completely forgotten that she has taken oath under the constitution of India to follow the constitution, the rules, the procedures laid down ये कहना गलब नहीं होगा खाता ना भही जब चोर हो मंता बैनर जी तो ब्रष्टाचार भी सही खाता ना भही जब चोर हो मंता बैनर जी तो ब्रष्टाचार भी सही और ये बात मैं इसक्रिए उजागर कर रहा हूँ हमें एक बात समझनी होगी अभी कुछ सब्ता पहले सुकांत जी साक्षात देखे हैं उस गटना को होते हुए एडी के अफसर पच्चिम बंगाल जाते हैं तो जो जंगल राज है वो इस कदर हावी है ममता बनर जी के मस्तिश्क में कि वहाँ पे एडी अफसरों पे हमला कर दिया जाता है क्या संदेश देना चाहती थी मंता बनर जी कानून से मैं उपर हूँ केंद्र से भी अगर रुपया आएगा प्रदेश की आमदनी जो होगी मैं लुटा डालूंगी लुट खसोग चोरी होगी दोका दड़ी मैं करूंगी जब संवधानिक संस्ता कम्ट्रोलर और ऑडिटर जनरल जो की संवधानिक संस्ता है हमसे हिसाब मांगेगी तो मैं कहूंगी ठेंगा नहीं दोंगी जाओ ये करारा तमाचा मारने का प्रयास है ममता बनर जी का पश्चिम बंगाल की जनता के गाल पर पर वो भूल गई है जब कानून का डंडा परता है तो अच्छे अच्छे ब्रस्टाचारी भी सीधे हो जाते